मेरे बच्चों, कलाई में पीला धागा बांधना हो सकता है लाभदायक। इस वीडियो में आज आपको पता चलेगा पीला धागा बांधने के अनगिनत फायदे और इसको बांधने का कारण और इसको बांधने के नियम। हिंदू धर्म में कई तरह के धागों को गले, कमर, कलाई या पैर में बांधा जाता है। ऐसी मान्यता है कि अलग अलग रंग के धागों का आपके जीवन में अलग प्रभाव होता है और इनके कई फायदे होते हैं। जहां एक तरफ काले रंग के धागे से नजर दोष से बचा जा सकता है, वैसे ही पीले धागे से गुरु को मजबूत किया जा सकता है। ऐसी मान्यता है कि इन धागों का जुड़ाव किसी न किसी ग्रह से होता है। ऐसे ही आपने कई लोगों को कलाई में बांधे हुए भी देखा होगा। कलाई में बांधे जाने वाले धागे को मोली या कलावा भी कहा जाता है। इससे आपको कई लाभ होते हैं। आइए ज्योतिषाचार्य से जानें कलाई में पीला धागा बांधने से मिलने वाले फायदों के बारे में। कलाई में पीला धागा बांधने से मिलती है सुरक्षा। कलाई में पीला धागा पहनना नकारात्मक ऊर्जाओं और प्रभावों से सुरक्षा के रूप में देखा जा सकता है। ऐसा माना जाता है कि जो भी ये धागा पहनता है उसके चारों तरफ सकारात्मक ऊर्जा का कवच बनाता है। सकारात्मक प्रभाव की वजह से इस धागे से कई तरह के शारीरिक लाभ भी मिलते हैं। पीले रंग को अक्सर शुभ रंग माना जाता है। पीला धागा पहनकर व्यक्ति अपने प्रयासों में सकारात्मक ऊर्जा और अनुकूल परिणाम प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं। कलाई में पीला धागा बांधने का आध्यात्मिक महत्व। पीले रंग का जुड़ाव सूर्य से होता है, जो विभिन्न प्रणालियों में आध्यात्मिक महत्व रखता है। पीला धागा पहनना उच्च ऊर्जा और आध्यात्मिक कल्याण से संबंध का प्रतीक माना जाता है। इसलिए जो भी इसे धारण करता है उसके जीवन में सदैव शुभता और खुशहाली बनी रहती है। कुछ संस्कृतियों में पीला धागा पहनने की प्रथा पीढ़ियों से चली आ रही है और इसे कुछ विशिष्ट समारोहों, त्योहारों या महत्वपूर्ण रस्मों के दौरान पहना जाता है, जो समृद्धि का प्रतीक बनता है। पीला धागा पहनने से ध्यान केंद्रित करने में मदद मिलती है। ऐसा माना जाता है कि पीला धागा गुरु बृहस्पति का प्रतीक है और यदि आप इसे कलाई में पहनते हैं तो गुरु को मजबूत करने में मदद मिलती है और व्यक्ति की बुद्धि ठीक रहती है। इससे आपको किसी भी काम के प्रति ध्यान केंद्रित करने में मदद मिलती है और यह आपके लक्ष्यों को याद रखते हुए आगे बढ़ने में मदद करता है। इस धागे को धारण करने से आपकी याददाश्त पर भी अच्छा प्रभाव पड़ता है। पीला धागा पहनने से मिलता है ईश्वर का आशीर्वाद। विभिन्न संस्कृतियों में अलग रंगों के धागे पहनने की प्रथा है, ऐसे ही पीला रंग आशीर्वाद, ज्ञान और दैवीय सुरक्षा का प्रतीक है। यदि आप इस धागे को कलाई में पहनते हैं तो आपको ईश्वर का आशीर्वाद, ज्ञान और दैवीय सुरक्षा प्राप्त करने में मदद मिलती है और ये शुभ लाभ का कारण बनता है। पीला धागा पहनने से किसी के मूड और मानसिकता को बेहतर बनाने में मदद मिल सकती है। पीला धागा पहनने से रिश्ते होते हैं मजबूत। अगर आपके और जीवन साथी के बीच मनमुटाव बने रहते हैं तो आप कलाई में पीला धागा पहन सकते हैं। इससे आपके बीच के मतभेदों को दूर करने में और आपसी रिश्तों को मजबूत बनाने में मदद मिलती है। यह जीवन में सद्भाव को बढ़ावा देता है। इससे निकलने वाली ऊर्जा आपके रिश्तों को मजबूत करने में मदद करती है। पीला धागा धारण करते समय ध्यान रखें ये बातें। यदि आप कलाई में पीला धागा पहनते हैं तो ध्यान रखें कि आपको इसे गुरुवार के दिन ही धारण करना चाहिए। यदि आप इसे पहनने से पहले कुछ देर के लिए भगवान विष्णु के पास रखते हैं तो इसके लाभ आपके लिए और ज्यादा बढ़ जाते हैं। ऐसा धागा चुनना महत्वपूर्ण है जो प्राकृतिक सामग्री जैसे कपास या रेशम से बना हो। इस तरह के धागे हमेशा आपके लिए शुभ माने जाते हैं। पीले धागे को एक गांठ में बांधना चाहिए क्योंकि यह सकारात्मक ऊर्जा को सील कर देता है। धागा पुरुषों के अपनी दाहिनी कलाई पर और महिलाओं को बाएं कलाई पर पहनना चाहिए। वहीं कुंवारी लड़कियां भी इसे दाहिने हाथ में बांध सकती हैं। धागे को समय समय पर बदलना भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि यह समय के साथ नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित करने लगता है। जैसे हो यह धागा गंदा नजर आए, इसे बदल लेना ही बेहतर होता है। पुराने धागे को हमेशा उतार कर किसी सुरक्षित जगह पर रख देना चाहिए, जैसे आप इसे किसी पेड़ के पास रख दें या फिर नदी में विसर्जित कर दें। कलाई पर पीला धागा पहनना खुद को बुरी आत्माओं से बचाने, सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करने और कल्याण को बढ़ावा देने का एक सरल और आसान तरीका है। अगर आप अपने जीवन को बेहतर बनाने का कोई उपाय ढूंढ रहे हैं तो पीला धागा पहनना आपके लिए सही विकल्प हो सकता है। हालांकि आपके लिए यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि कलाई पर पीला धागा पहनने के फायदे ज्योतिषीय मान्यताओं पर आधारित हैं और इनका कोई वैज्ञानिक कारण नहीं है, लेकिन आप ज्योतिष की मान्यताओं के अनुसार इसे धारण कर सकते हैं। और बेटा, अगर तुम्हें कोई और परेशानी है तो कमेंट करके बताओ और कमेंट में हर हर महादेव लिखकर इस वीडियो को लाइक कर दो। और इस तरह के ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लो।